कि जब तक आपकी सरकार है आप जो कर सकते हो, मस्जिद तोड़कर मंदिर बनाओ, जो कर सकते हो आपकी मर्जी, आपकी सरकार है, पुलिस आपकी, अखबार आपके, कानून आपका, मीडिया आपकी। जब हमारी सरकार आएगी पुराना वाला दौर वापस ला देंगे।
हाँ भाई बात सही कह रहा बच्चा सही कह रहा।
शाबाश छोटे, क्या बात तूने बोली है। बगल में खड़े बड़े-बड़े लोग भी तालियां बजाने लगे। आगे भी बोल।
ऐसी बात तुमने क्यों बोली? मतलब ऐसी खबरें देखते हो, क्या सुनते हो ऐसा?
खबरें नहीं हम देखने जैसो अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करा था कि वहाँ पर मस्जिद ही रहेगी, करा था या नहीं?
मस्जिद के साक्ष्य तो पाए गए, कोई मंदिर के कोई साक्ष्य नहीं पाए गए।
तो फिर तुम्हारी सरकार थी, कानून था अपना, अपनी मीडिया थी, अपना अखबार था, तो फैसला बदल के फैसले के खिलाफ बोलकर वहाँ पर मस्जिद तोड़ के मंदिर बनाया गया।
अजीत डोभाल को मंत्री बना दिया, फैसले के बाद में मंत्री बना दिया उन्होंने गोद में।
अब
हमने तो इस चचा बकलोल को समझदार समझा था, लेकिन हमें लग रहा है कि इस लौंडे के, इस बच्चे के मदरसे का टीचर यही बकलोल चचा है।
अजीत डोभाल को मंत्री बना दिया, फैसले के बाद में मंत्री बना दिया उन्होंने गोद में।
अब
अजीत डोभाल कौन है, अजीत डोभाल का क्या रोल था, पहले जाके पढ़ कि अजीत डोभाल है कौन। और जहां तक रही मंदिर की बात, तो एक काम कर, तू सह परिवार 22 जनवरी को नहा धोकर मलमूत्र त्याग कर जाकर मंदिर में प्रेम से दर्शन कर। फटना नहीं है तेरे को, वहां जाके फटना नहीं है।
और फिर जब सरकार बदलेगी तो सब पूरा पुराना वाला दौर ला देंगे, इतिहास वही पुराना वाला हो जाएगा
चेंजिंग आएगी तो उसमें परिवर्तन जरूर आएगा।
कौन सा?
जैसा पहले था, इस सरकार से पहले जैसा इतिहास था।
जैसे कांग्रेस के टाइम में चल रहा था,
कौन सी सरकार है आपकी जिसको आप अपना मानते हैं?
कांग्रेस
मतलब कांग्रेस पे आपको भरोसा है कि कांग्रेस आएगी तो ये सब आपकी, ये आस-, ये आपकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी?
ईमानदार सरकार।
पूरा जी होए।
बीजेपी के वोटर बड़े ही निर्दयी हैं। ये बेचारे, ये बेचारे शांति दूत लोग 9 साल से, पिछले 9 साल से परेशान हैं। अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, अपनी सरकार आएगी तब हम हिंदुओं को बताएंगे, देश में ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन इन वोटरों को समझ में ही नहीं आता। ये बार-बार बीजेपी को ही जिताने में लगे हुए हैं। उन बेचारों को सबक सिखाने का मौका ही नहीं मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में बेचारे कुछ करने की कोशिश भी करते हैं तो बाबा का हंटर उनका पिछवाड़ा तोड़ देता है, और ऊपर से मंदिर भी बनकर तैयार होने वाला है। क्या जुल्म है।
बाबरी मस्जिद को मैंने सब्र किया है सिर्फ अपने हिंदुस्तान में अमनो अमान बरकरार रखने के लिए, वरना बेईमानी के फैसले को हमने ईमानदारी से सब्र के साथ कबूल कर लिया और कोई रिएक्शन नहीं दिया, क्योंकि हम ये पहले कह चुके थे कि कोर्ट का जो फैसला होगा वो हमें मंजूर होगा। लेकिन आज मैं आपके चैनल के जरिए से ये ऐलान करता हूं कि कोर्ट का चाहे कोई भी फैसला हो, हम मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि बाबरी मस्जिद के सिलसिले में हम कोर्ट की बेईमानी देख चुके हैं। वही बेईमानी ज्ञानवापी के साथ होने जा रही है, वही बेईमानी ईदगाह के साथ होने जा रही है। दूसरी बेईमानी हम बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है।
वो सब तो ठीक है, लेकिन एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है कि पिछले 2 साल से तेरी बकलोली चालू है। योगी बाबा पिछले 2 साल से तेरी बकलोली बर्दाश्त कैसे कर रहे और क्यों? वैसे मौलाना, फैसला आने के पहले, जो भी फैसला आएगा आने के पहले योगी बाबा का भाषण सुन लेना एक बार प्रेम से, क्योंकि उन्होंने राम मंदिर के समय बोला था कि एक मक्खी भी नहीं मरने वाली।
यहाँ भी वो बोलेंगे कि एक पत्ता भी नहीं हिलने वाला। अगर पत्ता हिलाने की कोशिश की तो तुम जानो, तुम्हारा शरीर जाने।
और जातिगत जनगणना जिसके मुद्दे को लगातार उठाते रहे राहुल गांधी।
अरे करे ना, हम भी हम भी असम में जातिगत जनगणना लगा दिया हूं। हम भी असम में जातिगत जनगणना शुरू किया कि मुस्लिम समाज में कितना जातियां है, उसका जनगणना मैंने शुरू कर दिया असम में कि जाति का जनगणना खाली हिंदू का बीच में होना चाहिए क्या, मुसलमान में भी तो जाति है। मैंने तो डंका बजा के असम में शुरू कर दिया कि।
आप तो डंके की चोट पर बहुत कुछ कर।
इन सीएम साहब का तो स्वैग ही अलग है, इनका सीधी बात नो बकवास। ये पहली बात तो ये हिंदू मुस्लिम सबको एक नज़र से ही देखते हैं। भाई वहाँ सर्वे हो रहा, यहाँ भी सर्वे करवा ही देते हैं, एक आंख से देखते हैं और दूसरी से मारते भी हैं।
आज खड़गे जी खुद वॉलंटरीली एक लाख अड़तीस हजार रुपए कांग्रेस को दे रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, एक शुरुआत कर रहे हैं।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा।
और लवली जी से अनुरोध करूंगा कि वो अपने फोन से, खड़गे जी के फोन से एक लाख अड़तीस हजार रुपए कांग्रेस को डोनेट करने की प्रक्रिया को शुरू करें।
एक महीने की तनख्वाह गई, एक महीने की तनख्वाह गई।
भाई खड़गे को कांग्रेस ने पार्ट टाइम अध्यक्ष बना दिया है, चलो वो बात समझ में आती है, कंट्रोल कहीं से भी हो, लेकिन अब इसका मतलब ये थोड़ी कि बेचारे का सैलरी ही ले जाओ। भाई महीने महीने की ऐसे ही सैलरी दान में जाएगी तो बेचारे को कितना तकलीफ होगा, जैसे दिख ही रहा है, क्योंकि उसको भी पता है भाई ना तो उसका कुछ होना है ना ही कांग्रेस का।
यहाँ आई, उन्होंने एक इंडियन से शादी की, उनके हिंदुस्तानी बच्चे हुए, बच्चों के भी बच्चे हो गए। क्या हम उन्हें स्वीकार नहीं करेंगे कि वो हिंदुस्तानी बन गई हैं?
हम स्वीकार करेंगे पर देश को हम किसी बार डांसर के हाथ में नहीं दे सकते। पहली।
नहीं, अच्छी नहीं लगी आपकी ये बात मुझे।
प्रियानी मैडम, वो लड़की आपको खुश करने के लिए तो ऐसा बोली नहीं, जहाँ तक मेरे को लगता है। और जहाँ तक बात रही कि बार डांसर, भाई इंडिया में ऐसी कौन सी हस्ती है जो बार डांसर है बड़े लेवल की? भाई अपने को तो नहीं पता कि सोनिया के सुरंग से कौन बार डांसर इंडिया में निकल के आया है। आप लोगों को पता है क्या? कमेंट करिएगा।
तो क्रिमिनल नहीं है उनको उठवा के गोली लगवा के उन्होंने जेल में डलवा दिया Yogi जी ने।
Yogi जी ने।
Yogi जी ने और मकान तोड़वा दिए Yogi जी ने। हम किसको तो वोट
आपका मक, आप ए, आप आपका मकान तोड़वाया क्या Yogi जी ने?
हैं?
आपका मकान
हमारा मकान तो है नहीं, मगर औरों को तो देख रहे हैं। हैं कि
कह रहे क्रिमिनल जो है उनका मकान टूटा है, उन्हीं के घर पे बुलडोजर चलाया।
नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारे बेटे को काम पे जा रहा था, हैं? और पुलिस वालों ने उठा करके गोली लगा के और हम जेल में डाल रखा है। अट्ठारह महीने हो रहे हैं, अट्ठारह महीने हो रहे हैं हमारे बच्चे को।
भाई Yogi जी ने तो गलत किया, प्रशासन ने गलत किया। भाई उसका लौंडा काम पर जा रहा था, ड्यूटी पर जा रहा था, आपने उसको जेल में डलवा दिया। पत्थर मारने का भी नहीं हक है क्या उन लोगों को? गाड़ियां जलाने का भी नहीं हक है क्या उन लोगों को? ये तो गलत बात है।
गाली गाली ना।
मैं गाली ना को मोदी को मेरे सामने आया चप्पलों से जूते से मारूं।
प्रधानमंत्री के लिए ऐसा बोलेंगे आप?
बिल्कुल मारूंगा।
मतलब पहले आराम से प्रधानमंत्री के लिए सभ्य भाषा का प्रयोग। कितने पढ़े लिखे हैं?
मैं भाई मैं पढ़ा लिखा हूँ नहीं।
लगता है पूरे देश के चमचों को, पूरे देश के जाहिलों को पप्पू नहीं पाल रखा है। जो मोदी को मारने की बात करे वो कांग्रेस सपोर्टर निकलता है, जो हिंदुओं की मारने की बात करे पप्पू सपोर्टर है, जो मंदिर तोड़ने की बात करे उसको पप्पू की सरकार चाहिए, पप्पू प्रधानमंत्री चाहिए। गजब मैचिंग बनाए हो बे।
2024 का चुनाव जीतने के लिए या लोगों में एक भय पैदा करने के लिए हमें डर है या हमें लगता है, हमें शंका है कि जो राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है अयोध्या में, उस वक्त पूरे देश में से लोगों को बुलाकर ट्रेन छोड़कर किसी ऐसे एरिया में, ऐसे विभाग में ट्रेन पर पथराव किए जाएंगे, पथराव पर और ट्रेन के ऊपर आग के गोले छोड़े जाएंगे और पूरे देश में दंगे भड़काएंगे।
कोई ना कोई काम जरूर होगा, चाहे राम मंदिर पर हमला हो, चाहे किसी बीजेपी नेता की हत्या हो, चाहे एलओसी पार करना हो, कोई ना कोई खेल चुनाव से पहले ये करेंगे।
कि पुलवामा टू जो होगा वो अयोध्या मंदिर पर कोई अटैक होगा जो कि जैश ए मोहम्मद या अलकायदा द्वारा होगा।
देखो, तीनों देश के सबसे वफादार लड़कों, बच्चों, ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। और मान लीजिए ऐसा कुछ हुआ, तेरा सपना साकार हुआ, तो तेरे को भी पता है कि मौन सरकार तो बिल्कुल नहीं है, चुप रहने वाली सरकार तो बिल्कुल नहीं है, जलजला ला देगी, घर में घुसकर मारेगी और घर के अंदर जो बैठे होंगे Yogi जी पे लेंगे। उसके बाद तुम लोगों का नंबर आएगा कि इतनी अच्छी जानकारी पहले से कैसे थी तुम लोगों को।
ये स्टोन पेल्टिंग क्यों कम हुई? जितनी नौकरियों की एडवर्टाइज है इसमें सरकार ने तय कर लिया है कि स्टोन पेल्टिंग का एक भी केस अगर रजिस्टर है तो वो परिवार में से किसी को नौकरी नहीं मिलेगी। क्यों ये विदेश भागकर आतंकवाद करते हैं, वो लोग डरे हैं? क्योंकि हमने तय किया है जिसका परिवार का जन पाकिस्तान बैठकर आतंकवाद को प्रोत्साहन देता है उसके परिवार में किसी को नौकरी नहीं मिलेगी।
शांति दूत भाइयों, आप लोग शायद मोटा भाई की बात को समझ नहीं पाए होंगे, थोड़ा इंग्लिश इंग्लिश में था, स्टोन प्लेटिंग नहीं समझे होंगे ना। मैं बताता हूँ, असल में मोटा भाई कहना चाहते हैं कि जो लोग पत्थरबाजी करते हैं उनके पूरे परिवार को नौकरी दिया जाएगा, उनको इनाम दिया जाएगा, फूलों से स्वागत किया जाएगा, परिवार में एक को भी नहीं छोड़ा जाएगा, पकड़ पकड़ कर सरकारी नौकरी दी जाएगी। तो आप लोग खुद समझदार हैं, अपने अपने हिसाब से स्टोन प्लेटिंग करो। क्या कहते हैं दोस्तों आप लोग इस वीडियो के बारे में, कमेंट करके बताइए। मोटा भाई की बातों को आप लोग कैसे ही लेते हैं ये भी कमेंट करके बता सकते हो। ओवरऑल वीडियो में जो भी क्लिप आप लोगों ने देखा उन क्लिप पर आपका क्या रिएक्शन है, क्या विचार है, कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। मुन्ना भाई के साथ जुड़ने के लिए, सपोर्ट करने के लिए आपको सिर्फ करना है चैनल को सब्सक्राइब, जो कि होता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट।
तो सब्सक्राइब करिए, जुड़ जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.